ये बात तो आप लोगों का पहले से पता है कि हनी पाजी के 70% गानों के लिरिक्स टीवी पर चेंज हो जाते हैं जैसे मुवीज के लिए सेंसर बोर्ड होता है कट ओफ सीन के लिए सेंड वे से टीवी पर सोंग आने से पहले इसका भी रिवीव होता है अगर कोई भी आदपती जनक शब्द होते हैं जो भी वीडियो सोंग में लिरिक्ली इशू होता है उसको अपडेट या मोडिफाइ करके चेंज करके टीवी पर टेली कास्ट किया जाता है और ये हनी पाजी के साथ ही नहीं सब सिंगर्स के साथ होता है वे सही सेम यूटूब पर भी नियम होता है उसको बोलते हैं कोपा लो आई होप कि आप समझ गए होगे पर इन दोनों नियम का देताली वीडियो सोंग से कोई भी लेना देना नहीं है क्योंकि उसका लिरिक्स वीडियो सब कुछ फरफेक्ट है और बहुत सारे एक सवाल जो आप लोग पूछ रहे थे कि हनी पाजी का सेकंड वर्स वीडियो में क्यों काटा गया उसका आंसर सिंपल है मेरे भाई टी स्रीज ने कोई जान बुच कर नहीं काटा है उस पार्ट को अगर आप म्यूजिक लवर हो तो जाओ टी स्रीज पर जो रिसेंटली ओफिशली वीडियो अपलोड हुए है मुवीज के उनका ओफिशली वीडियो अच्छे से सुनो फिर उनी ही वीडियो का ओडियो स्ट्रिम पर जाकर सुनो 80% गानों के साथ वही हुआ है जो अभी रिलिज हुआ देताली स्टों के साथ हुआ है और ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया है क्योंकि इस बात को लेकर कुछ फैन पेज कुछ लोग है हनी सिंग वर्से स्ती स्रीज कर रहे है बीना किसी रिजन के हैट कर सकते है आप लोगों का माइंड डाइवर्ट कर रहे है तो उन सब लोगों को इगनोर करो दिमाग पोजीटिव रखो देताली में हनी पाजी के वर्स है और वोकल है कमाल की है गैस ओल्ड वाइफ फील कर सकते हो और टीवी पर यह गाना भर भर के आने वाला है उस वीडियो सोंग को जाकर सुनो हनी पाजी की नाम से परजेंट लगा दो हेट से दूर रहो प्यार बाटो जैहिंड एंच जै भारत